A big hello and good evening one and all present here in this lecture. Dear friend, dear learner, हमने कल important lakes of Jammu and Kashmir Union Territory की जो लेक्स का एक सीरीज शुरू करी थी, जिसके अंदर हमने कल इवनिंग में दो लेक्स के बारे में जाना था और उसी लेक्चर के अंदर हमने ये भी देखा था कि एक लेक कैसे फॉर्म होती है और किस तरीके से हमने अपनी Kashmir Valley की जो लेक्स थी उसको डिफ्रेंशिएट करा था, कैटेगराइज करा था। एक तो था वैली लेक, दूसरा था हाई एल्टीट्यूड लेक्स के अंदर हमने उनको क्या करा था, बाइफर्केट करके उन्हें IMPORTANT LAKES के बारे में देखा था। और हमने ये भी देखा था कि अगर हम कुल मिला के अपने Jammu and Kashmir Union Territory की बात करें तो हमारे पास कितनी लेक्स हैं, कुल मिला के 27 लेक्स हैं हमारे Jammu और Kashmir Union Territory के। उसी तरीके से हमने सबसे पहले डल लेक की बात करी थी, जिसको second largest lake of Jammu and Kashmir भी कहा जाता है, जो डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर में है और इसका एक नाम भी है जो इंपॉर्टेंट है आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट, अच्छे तरीके से इसको याद रखना है। उसको jewel in the crown of Kashmir भी कहा जाता है। उसके बाद अगर उसकी बात करें ये किस तरीके से रिच है, तो इसके अंदर लोटस, वाटर लिलीज या वाटर चेस्ट नट जैसे यहाँ पे इन चीज़ों के लिए ये जानी जाती है। और इसके अंदर जो फ्लोटिंग गार्डन है जिसको कश्मीरी के अंदर रात के नाम से भी जाना जाता है, उसके बाद भी देखी थी। उसके बाद लुकुट डल और बोट डल के बारे में आपने देखा था। उसके बाद इसके अंदर जो दो सेंटर आइलैंड्स है, एक को रूपलंक जिसको सिल्वर आइलैंड कहा जाता है और दूसरा था सोना लैंक जिसको सेकंड चनार आइलैंड भी कहा जाता है और इसको गोल्ड आइलैंड के नाम से भी जानते हैं। उसके बाद हमने उसी तरीके से बात करी थी, यहाँ पे वलूर लेक की बात करी थी जिसको एंशिएंट टाइम पे महापद्मा सरस भी कहा जाता था, महापद्मासर भी कहा जाता था। ये लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक हमारी इंडिया में है जो बांडीपोरा और सोपोर बारामूला के अंदर सिचुएट है। यानी बांडीपोरा को पोर्ट ऑफ वलूर भी कहा जाता है, ये भी हमने देखा था। किस तरीके से फॉर्म हुई थी, टेक्टोनिक एक्टिविटी के द्वारा ये फॉर्म हुई थी और किसने ये बनवाई थी, जो जैन उल थे, जो एट सुल्तान ऑफ कश्मीर थे, उन्होंने इसको बिल्ड करवाया था। उसके बाद हमने इसके अंदर जो टेरेस्ट्रियल बर्ड्स थे उनके बारे में पढ़ा था, मैन फिशेस जो थी उनके बारे में पढ़ा था। और उसके साथ साथ इसी के अंदर हमने एक रामसर कन्वेंशन करके यहाँ पे एक जो ट्रीटी साइन हुई थी उसके बारे में भी हमने अच्छे तरीके से देखा था। तो अगर आप रामसर कन्वेंशन को देखें तो एक बार यहाँ पे है कि ये वाटर फ्लो हैबिटेट के लिए इंटरनेशनल ट्रीटी के नाम से भी जानी जाती है, जो कब फॉर्म हुई थी, two October, sorry second of February 1971, यानी सेकंड ऑफ फरवरी 1971 को ये फॉर्म हुई थी। बट ये इफेक्टिव कब से हुई थी, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 1975 को ये इफेक्टिव हुई थी। उसी तरीके से आज हम यहाँ पे थर्ड लेक की बात करें और आपको ये जो पिक्चर दिख रही है ये मैं आपको बता दूं ये Mansabar लेक की पिक्चर है, जिसको डीपेस्ट लेक ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। जम्मू कश्मीर के अंदर तो है ही है, लेकिन ये डीपेस्ट लेक है हमारे जम्मू एंड कश्मीर की, जो ये आपको पिक्चर दिख रही है। उसके बाद यहाँ पे इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात करते हैं कि जो Mansabar लेक है ये कहाँ पे सिचुएट करती है, कहाँ पे स्थित है, इसके बारे में बात करते हैं। लेकिन आज मुझे आप एक बार बता दें, आप अभी मैंने आपको एक हाईलाइटेड वे से जो पार्ट फर्स्ट था हमारा, हमने उसको एक रिवाइज करा, छोटे छोटे जो मेन मेन पॉइंट्स थे वो हमने रिवाइज करे। उसके बाद अभी हम आज के नए टॉपिक के साथ, नई lecture के साथ आज की थर्ड लेक हमारे Jammu and Kashmir Union Territory की जो इंपॉर्टेंट लेक है जिसको Manasbal लेक कहा जाता है, उसके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं। So I hope you all guys are ready for today's wonderful lecture. इस lecture से भी आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नॉलेज मिलने वाला है, इसीलिए dear friend you must have to roll up your sleeves, अपनी कमर कस लें and please give me thumbs up और you can mention there yes in chat box so that I can come to know you all guys are ready और not for today's wonderful knowledge, जिससे आपको बहुत ज़्यादा अच्छा एक नॉलेज गेन होने वाला है। अगर आप बात करें यहाँ पे Manasbal लेक की, thank you very much for your reply. अगर बात करें यहाँ पे Manasbal लेक की बात करें तो इसको एक दूसरे नाम से भी जाना जाता है जिसको क्या कहा जाता है, supreme gem of all Kashmir lakes के, यानी यहाँ पे इसको सुप्रीम जेम कहा जाता है। उसके बाद ये कहाँ पे लोकेट करती है, तो अगर आप यहाँ पे बात करें ये लोकेट करती है गांदरबल डिस्ट्रिक्ट के अंदर, यानी सेफोरा एरिया है जहाँ पे ये जो Manasbal लेक है ये सिचुएट है। अगर इसकी बात करें इसका कोई इनलेट चैनल नहीं है, ये फीड ये किस तरीके से भरी जाती है या यहाँ पे इस लेक के अंदर पानी कहाँ से आता है, जो प्रेसिपिटेशन होता है। डियर फ्रेंड अगर आपको मैं प्रेसिपिटेशन समझाऊं तो जो बारिश होती है रेन को, रेनी रेन को ही प्रेसिपिटेशन कहा जाता है और स्प्रिंग से ये यहाँ पे लेक क्या करती है, वाटर को फीड करती है। उसके बाद अगर इस लेक के वाटर की आउटफ्लो की बात करें, अगर इसकी आउटफ्लो की बात करें तो वो भी देखेंगे, लेकिन उससे पहले हम बात करते हैं या Manasbal लेक की बात करते हैं। इसको derivative of the lake Mansarovar भी कहा जाता है। इसका मतलब ये है कि ये जो मानसरोवर लेक है उसका यहाँ पे उसमें से इसको निकाला गया है। उसके बाद इस लेक के आसपास कितने विलेज है, तीन विलेज हैं, जिसको एक को कहा जाता है जोरोकाबल और कोंडाबल और गांदरबल। ये यहाँ पे गांदरबल एक डिस्ट्रिक्ट भी अब बन गया, लेकिन ये यहाँ पे एक नेम से भी जाना जाता है और ये इसको डीपेस्ट लेक भी कहा जाता है हमारी इंडिया का। अगर आपको पूछे इसकी जो डेप्थ है वो कितनी है तो 13 मीटर आपको याद रखनी है कि 13 मीटर यहाँ पे इसकी क्या है डेप्थ है, जो लगभग कितने फीट हो जाती है, 43 फीट हो जाती है। कितने फीट हो जाती है, 43 फीट हो जाती है। और इसको इंडिया के अंदर एक यहाँ पे क्या माना जाता है, डीपेस्ट लेक इन इंडिया माना जाता है। इस तरीके से बात करते हैं। अब यहाँ पे उसकी आउटफ्लो की बात करते हैं। अगर लेक के वाटर की आउटफ्लो की बात करें तो ये कहाँ से मीन्स बाहर निकलता है, इसमें से जो पानी होता है वो कैसे बाहर निकलता है और बाहर निकल के कौन से रिवर में वहाँ पे ये मर्ज होता है। जो इस लेक का आउटफ्लो वाटर होता है वो झेलम रिवर के थ्रू यहाँ पे क्या होता है, रेगुलेट होता है, आगे निकलता है। उसके बाद बात करें since the lake is deteriorating. अब देखो यहाँ पे डेटोरेशन का मतलब होता है ये यहाँ पे ख़त्म होना, इसका मतलब यह है कि ये रफ तरीके की बन रही थी। इन 2007 के अंदर इसकी जो खूबसूरती थी वो धीरे धीरे कम हो रही थी। और यहाँ पे जो वलूर Manasbal डेवलपमेंट अथॉरिटी जिसको डब्ल्यू एम भी कहा जाता है, उसके द्वारा से इसको फिर से एक अच्छी लेक की तरीके से रिस्टोरेशन इसका प्रोसेस जो होता है उसको शुरू करा गया था। कब करा गया था? 2007 में। अगर आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर पूछे कि जो Manasbal लेक का जो रिस्टोरेशन था वो कब किया था, किसने किया था, तो ये हुआ था 2007 में। किसके द्वारा हुआ था? Wular Mansabal development authority WMDA के द्वारा इसको यहाँ पे दोबारा से रिस्टोरेशन प्रोसेस किया गया था। उसके बाद यहाँ पे इसके आसपास मुगल गार्डन भी है जिसको जरोका बाग कहा जाता है, जो शाहजहां की मिसेज यानी जो शाहजहां की बेगम थी नूर जहां ने इसको बनवाया था। लोकेट इस लेक के आसपास है, इस लेक के पास में है। उसके बाद यहाँ पे लोटस रूट की बात करें जिसको कश्मीरी में नादरू भी कहा जाता है। और उसके बाद वाटर चेस्टनट की बात करें तो यहाँ पे इस लेक में बहुत ज़्यादा मात्रा में उगाए जाते हैं, यानी बनाए जाते हैं। उसके बाद इस लेक की मैक्सिमम लेंथ की बात करें तो 5 किलोमीटर इसकी लेंथ है, लंबाई है। और अगर इसकी चौड़ाई की बात करें तो ये 1 किलोमीटर यहाँ पे क्या है, चौड़ी है। इस तरीके से आपको यहाँ पे Manasbal लेक के बारे में जानने को मिलता है। और इसके बारे में अगर यहाँ पे बात करें तो ये एक बहुत ही अच्छी जगह है जो इसके अंदर, जिस जहाँ से आप बहुत ज़्यादा बर्ड्स की मूवमेंट को देख सकते हैं। और one of the largest natural stamping ground of aquatic birds in Kashmir ये इसी लेक में है, यानी इसी लेक के पास में है। तो इस तरीके से भी ये इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगर आपको कॉम्पिटेटिव एग्जाम के अंदर पूछा जाए where is the one of the largest natural stamping ground of aquatic birds, तो आप वहाँ पे आप इस झील Manasbal लेक का नाम लिख सकते हैं। Manasbal लेक जो कहाँ पे है, गांदरबल डिस्ट्रिक्ट के सेफोरा एरिया के अंदर ये यहाँ पे सिचुएट है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे इसके बारे में जानने को मिलता है। अब यहाँ पे बात करते हैं, देखो यहाँ पे आपको कितने बर्ड्स दिख रहे हैं। डियर फ्रेंड, यहाँ पे बर्ड्स को जानकर यहाँ पे एक मैं बता दूं कि ये लेक और कोई लेक नहीं है, ये है होकरसर लेक। होकरसर लेक यहाँ पे अपने बर्ड्स के हिसाब से बहुत अच्छी तरीके से इसको जाना जाता है। यहाँ पे साइबेरिया और सेंट्रल एशिया के जो बर्ड्स होते हैं वो यहाँ पे आते हैं, इसके बारे में भी बात करेंगे। और इसको होकरसर लेक को किस तरीके से कहाँ पे है ये भी बात करने वाले हैं। और इसको वेटलैंड कंजर्वेशन एरिया के अंदर भी रखा गया था, जो अपने आप एक बायोलाइफ एक बर्ड सेंचुरी भी है, तो उसके बारे में बात करने वाले हैं। अगर यहाँ पे बात करें, आप होकरसर लेक की बात करें तो ये श्रीनगर के अंदर लोकेट करती है। अब आपको पार्टिकुलर जगह बताऊं तो आप एक बार अपनी नोटबुक के अंदर लिख लें, जियाना कोट, जो यहाँ पे जियाना कोट है श्रीनगर के अंदर, तो ये लेक वहाँ पे क्या करती है, सिचुएट करती है। जियाना कोट में ये लेक पाई जाती है, यानी ये लोग सिचुएट है। उसके बाद बात करें, it is the part of Hokersar wetland conservation area. जिस तरीके से हमने कल देखा था कि किस तरीके से यहाँ पे वुलर लेक को वेटलैंड कंजर्वेशन एरिया के हिसाब से, रामसर कन्वेंशन के हिसाब से उसको वहाँ पे रखा गया था, तो सेम उसी तरीके से होकरसर लेक को भी यहाँ पे रखा गया है, जो अपने आप में क्या है, बर्ड सेंचुरी भी है।
डियर फ्रेंड, अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम के हिसाब से बात करें तो वहाँ पे चार पाँच लेक आपको मिलेंगी जिनको यहाँ पे वेटलैंड ये जो कंजर्वेशन एरिया के अंदर रखा गया है, तो वह वहाँ पे आपको ऑप्शन भी दिए जाएंगे, वलुर लेक, होकरसर लेक, अंचार लेक, शिशना लेक, उसके बाद ऑल ऑफ द अबो होगा। तो जो जो आएंगे अगर सभी के सभी आती हैं और अगर आपको सभी के सभी में अगर अच्छे तरीके से जानना है कि कौन कौन सी लेक है, तो इसलिए आप सभी लेक्स के बारे में अच्छे तरीके से डीपली वे में स्टडी करें, तभी जाके आप उसको सही आंसर वहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद ये दो स्ट्रीम से भरी जाती है, एक तो दूध गंगा है और दूसरा सुखनाग, जिसको हम रिवर के तरीके से भी देखा था हमने। तो इन तरीके से, इस तरीके से इस लेक का जो पानी होता है इसके अंदर आता है। उसके बाद ये क्या इंपॉर्टेंट पर्पस करती है, it is important staging ground. यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टैगिंग ग्राउंड है जो मीडियम लॉन्ग डिस्टेंस माइग्रेटरी, यहाँ पे जो शोर बर्ड्स होते हैं जो किनारे पर रहते हैं, जैसे गीज आ गया, क्रेन्स आ गए, डक्स आ गए और अदर स्पीशीज, ये कहाँ से आते हैं? That breed in Siberia and Central Asia की यहाँ पे क्या है, ये ब्रीड्स हैं। तो डेफिनेटली यहाँ पे माइग्रेट होकर ये जो बर्ड्स होते हैं जो सेंट्रल एशिया के होते हैं या फिर आप साइबेरिया की बात करें तो वहाँ से इस लेक के आसपास आते हैं। तभी इस लेक के अंदर आपने देखा था बहुत ज़्यादा बर्ड्स थे। It was famous for duck shooting, यहाँ पे डक की शूटिंग के लिए ये इसको अच्छे तरीके से प्रसिद्ध माना जाता था। और आजकल थोड़ा सा जो ये जो डक शूटिंग है वो बैन हो गई है, लेकिन earlier it was very famous for duck shooting. इस तरीके से भी आपको ये जानने को मिलता है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं और इसके बात करते हैं कि जो नॉर्दर्न, यहाँ पे बात करें नॉर्दर्न पिनटेल की बात करें या मलाड या फिर गढ़वाल की बात करें या नॉर्थन शोवलर की बात करें, रशियन वैगन की बात करें या कॉमन टील की बात करें, तो ये यहाँ पे मोस्ट कॉमन वाटर फ्लो है जो कहाँ पे यहाँ पे बहुत ज़्यादा मीन्स पाए जाते हैं during the season of winter. कब यहाँ पे पाए जाते हैं? विंटर सीजन के अंदर इसको ज़्यादा यहाँ पे देखा जाता है। जो नॉर्थन पिनटेल होता है, मलाड होता है, गढ़वाल है या नॉर्दर्न शोलर है, रशियन वीगन है, ये कॉमन टील है, ये मोस्ट कॉमन वाटर फ्लो है यहाँ पे जो कब आपको मिलता है ये देखने को, ये विंटर के टाइम के अंदर, विंटर के सीज़न के अंदर आपको देखने को मिलता है। उसके बाद करें बात उन 2005 द रिजर्व हैज़ रिकॉग्नाइज्ड। देखो इसी तरीके से यहाँ पे होकरसर लेक को भी वेटलैंड कंजर्वेशन के अंदर रखा गया था और इसी तरीके से इसको वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस भी दी गई थी, जो किसके द्वारा मिलती है? रामसर कन्वेंशन के द्वारा मिलती है। इसीलिए इसको Ram Ramsar convention as Hokersar wetland के द्वारा भी इसको यहाँ पे मान्यता मिलती है। तो ये भी आपको लिए इंपॉर्टेंट एक पॉइंट है जो आप सभी को अच्छे तरीके से याद रखना है। उसके बाद डियर फ्रेंड यहाँ पे आप इस लेक की बात करें तो ये लेक और कोई लेक नहीं है, ये अंचार लेक है जिसको अंचार लेक के नाम से भी जाना जाता है, जो श्रीनगर में लोकेट करती है। तो इसके बारे में भी जल्दी से हम देख लेते हैं कि इसकी क्या इंपॉर्टेंस है हमारी जो लेक है जम्मू कश्मीर Union territory की, तो इसके अंदर इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। अगर इसकी बात करें ये श्रीनगर के अंदर लोकेट करती है और कहाँ पे 10 kilometres north west of Srinagar जो सोरा एरिया है जहाँ पे शेख मोहम्मद अब्दुल्ला जी का जहाँ पे बर्थ हुआ था, उसी गांव का, उसी सिटी श्रीनगर के उसी सोरा एरिया में यहाँ पे ये अंचार लेक है, सिचुएट करती है। अगर इसकी लेंथ की बात करें तो सेवन किलोमीटर ये लंबी है और 1.66 किलोमीटर ये ब्रॉड है जिसकी विथ है। उसके बाद its depth and breadth has diminished to great extent and it has converted into marshy land. तो इसकी जो डेप्थ है और जो ब्रेथ है वो बहुत ही कम हो गई है और अब ये यहाँ पे एक मार्शी लैंड बन गई है। तो आप सभी को बना है कि मार्शी लैंड क्या होता है, जैसे कीचड़ वाला एरिया होता है जहाँ पे वो ज़मीन जो होती है, जो सॉइल बन सॉफ्ट बन जाती है और वहाँ पे अच्छे तरीके से भी हम कोई ज़्यादा यहाँ पे फसलों को, क्रॉप्स को उगा नहीं पाते, सो नहीं कर पाते, तो मार्शी लैंड बन जाती है यहाँ पे। इसी तरीके से ये क्या कनेक्ट करती है, डल लेक को कनेक्ट करती है, किससे कनेक्ट करती है, तो ये यहाँ पे एक जो चैनल है, जो यहाँ पे एक चैनल है, इन्हें कैनाल भी कह सकते हैं और आप इसको चैनल भी कह सकते हैं, जो अमीर खान नाला है, उस तरीके से उस अमीर खान नाला के साथ ये कनेक्ट किसको करती है, डल लेक को कनेक्ट करती है इसके ज़रिए। तो इस तरीके से यहाँ पे आपको अंचार लेक के बारे में आपको जानने को मिलता है। अब यहाँ पे छोटी छोटी लेक्स हैं, इनके सभी आप एक एक स्लाइड्स के अंदर इसको कवर कर देंगे। तो अब यहाँ पे बात करते हैं, ये जो आपको पहाड़ों के बीच में ये एक जो पानी दिख रहा है, तो इस पानी का यानी इस लेक की भी इंपॉर्टेंस हमारी जम्मू एंड कश्मीर की जो इंपॉर्टेंट लेक्स हैं उनके अंदर, तो इसको कहा जाता है गंगाबल लेक कहा जाता है। इसके अंदर भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, इनको भी देखते हैं अच्छे तरीके से। अब यहाँ पे गंगाबल लेक की बात करें तो ये ओलोगोट्रोपिक ओलोगोट्रॉपिक लेक है। अब देखो सबसे बड़ी बात यहाँ पे ओलोगोट्रॉपिक लेक आपको समझना है कि ये जो ओलोगोट्रॉपिक लेक होती है वो क्या होता है। इस तरीके से आपको इसको सबसे पहले अच्छे तरीके से समझना है कि जो ओलोगोट्रॉपिक लेक होती है वो लेक क्या होती है। देखो अगर मैं आपको बताऊं, ये लेक होती है, इसके अंदर लो न्यूट्रिएंट कंसंट्रेशन होती है, यानी जो न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जो लेक्स के अंदर होते हैं, जिसके अंदर आप आ, प्लांट को ग्रो कर सकते हो, अच्छे एनिमल होते हैं, तो इसके अंदर जो ओलिगोट्रोपिक लेक होती है वो लो न्यूट्रिएंट लेक होती है, जिसके अंदर concentration of nutrients are very less होती है। उसके बाद इसके अंदर प्लांट की जो ग्रोथ होती है वो भी बहुत कम होती है। ऐसी लेक जिनके अंदर लो न्यूट्रिएंट होता है, यानी लो न्यूट्रिएंट कंसंट्रेशन या फिर लो प्लांट ग्रोथ हो, उसको आप ओलोगोट्रोपिक लेक कहते हैं। जो कहाँ पे सिचुएट करती है, यहाँ पे foot hills of the Harimukh mountain के यहाँ पे मीन्स बॉटम पे यहाँ पे है, जो किस कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर आती है, गांदरबल डिस्ट्रिक्ट के अंदर आती है। उसके बाद इस लेक की बात करें, इसकी मैक्सिमम लेंथ जो है 2.5 किलोमीटर, लगभग ढाई किलोमीटर है, और अगर इसकी विड्थ की बात करें तो एक किलोमीटर ये चौड़ी भी है। अब ये किससे भरी जाती है, जिस तरीके से रेनफॉल होता है, जिसको प्रेसिपिटेशन भी कहा जाता है, और ग्लेशियर और स्प्रिंग से इस लेक को वो पानी मिलता है, यानी लेक तभी बनती है। उसके बाद इस लेक के वाटर की आउटफ्लो की बात करें तो ये सिंध रिवर में जाके मिलता है, और सिंध रिवर में किस कैनाल, किस चैनल से मिलता है, जो नंदकोल लेक है और जो वन घाट नाला है, यानी वंग ना, वंगाट नाला है, तो इस तरीके से यहाँ पे ये इसका जो आउटलेट होता है, जो इसका पानी होता है, एक्स्ट्रा पानी जब ये भर जाती है तो यहाँ पे जो नंदकोल लेक है और वांगाठ नाला है, तो इसके ज़रिए ये यहाँ पे जाके सिंध रिवर में मर्ज होती है, मिलती है। उसके बाद यहाँ पे स्पीशीज़ ऑफ फिश की बात करें तो वो भी इसके अंदर है, और इसमें से जो सबसे मेन है वो कौन सी है, ब्राउन ट्रॉट, जिसको मैंने कल के लेक्चर के अंदर भी कवर करवाया था। तो ब्राउन ट्रॉट यहाँ पे चीफ अमंग जो फिश है इन सभी में से वो ज़्यादा यहाँ पे पॉपुलर है इस लेक के अंदर। इस तरीके से यहाँ पे गंगाबल लेक के बारे में भी आपने देखा। अब यहाँ पे आपको ये पहाड़ों की वादियों के बीच में खूबसूरत यहाँ पे एक, अ, पिक्चर आपको दिख रही है। ये आपको इम्पोर्टेंस इसलिए भी बढ़ जाती है, अगर आप में से कई लोग अगर अमरनाथ की यात्रा करी होगी, इन अमरनाथ केव आप अगर गए होंगे, तो आपको सबसे पहले ये बताना कि अमरनाथ केव कौन से डिस्ट्रिक्ट में आती है। तो सबसे पहले आप ये बताएं मुझे एक बार चैट बॉक्स के अंदर कि अमरनाथ केव कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर आती है। तो इसीलिए ये पहलगाम में सिचुएट करती है, ये कोई लेक और नहीं, ये शीशनाग लेक है। कौन सी लेक है? यानी ये यहाँ पे शीशनाग लेक है जो पहलगाम में सिचुएट करती है। इसके बारे में हम देखने वाले हैं, बहुत ही खूबसूरत है, चारों ओर से पहाड़ियों से ढकी हुई है। अब देखो यहाँ पे मैंने आपको बताया कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर बात करती है। सबसे पहले ये पहलगाम अमरनाथ केव ट्रैक के बीच में आती है, जो अमरनाथ के लिए जो रास्ता जाता है अमरनाथ श्राइन इन अमरनाथ केव के लिए, तो उसके रास्ते के बीच में आती है। जो पहलगाम है उस वहाँ पे ये सिचुएट करती है। ये भी ऑल्गोट्रॉपिक लेक है, इसके अंदर भी रिच, अ, न्यूट्रिएंट कंसंट्रेशन नहीं है और बहुत ही लेस प्लांट ग्रोथ है। तो इस तरीके से इसको भी आप इंपॉर्टेंट, अ, माने। इसके अब बात करें तो जो न, यहाँ पे अनंतनाग है उसके अंदर ही यहाँ पे आपका जो, अ, अमरनाथ केव है वो अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। तो चलो मैंने आपको आंसर बता दिया। अब ये कैसे फीड होती है, जो मेल्ट होता है स्नो की जो मेल्टिंग होती है, यानी स्नो के मेल्टिंग से ये यहाँ पे भरती है, और जो यहाँ पे स्ट्रीम्स होते हैं जो माउंटेन से आते हैं उनके द्वारा ये यहाँ पे भरी जाती है। उसके बाद यहाँ पे ड्रेन आउट कहाँ से होती है, यहाँ इसका जो पानी है वो कहाँ जाता है, ये स्ट्रीम के जरिए जो लिद्दर रिवर है जिसके हमने पढ़ा भी था उसमें जाके वहाँ पे मिल जाता है, जो कहाँ पे ही है, पहलगाम के अंदर ही है। उसके लिए ये ब्राउन ट्रॉट के लिए ये यहाँ पे फेमस है। अब ब्राउन ट्रॉट ये यहाँ ये क्या है, ये फिश है। तो इसके अंदर भी शीशनाग लेक के अंदर भी ब्राउन ट्रॉट यहाँ पे पाई जाती है, जो गंगाबल लेक के अंदर भी पाई जाती थी। अगर आप इसकी एलिवेशन की बात करें तो इसका एलिवेशन लगभग 12,100 फीट है। मीन सी लेवल की बात करें, हम सरफेस लेवल की बात नहीं करें, यानी समुद्री तल से यहाँ पे इसकी जो एलिवेशन है, जो इसकी हाइट है वो 12,100 फीट है, यानी, अ, 12,100 feet above mean sea level है। तो इस तरीके से यहाँ पे आपको शीशनाग के बारे में अच्छे तरीके से जानने को मिलता है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं, अ, अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं किसकी बात करें तो यहाँ पे भी आप एक बहुत ही सुंदर और यहाँ पे आपको पिक्चर दिख रही है पहाड़ों के बीच में। तो ये लेक है कोसरनाग लेक, यहाँ पे क्या है, कोसरनाग लेक है। तो इसके बारे में बात करेंगे, इस इंपॉर्टेंट है ये भी आपको जानने के लिए, तो इसके बारे में भी हम बात कर रहे हैं। जो कोसरनाग लेक है ये कहाँ पे, पीर पंजाल रेंज कुलगाम के अंदर यहाँ पे ये सिचुएट करती है और ये भी ओलिगोट्रॉपिक लेक है।
अगर इसके बात करें तो इसके चीफ सोर्स कैसे हैं, कहाँ से इसके अंदर पानी आता है, जो वेशव रिवर है जो इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है झेलम की, तो इस तरीके से यहाँ पे इसका जो पानी पिघलता है, जो स्नो की मेल्टिंग से ज़्यादातर बनता है, तो ये फीड करता है लेक को। उसके बाद यहाँ पे बात करें, the lake is oligotropic and located amid three lofty peaks, यानी तीन यहाँ पे लॉफ्टी पीक्स के अंदर ये सिचुएट करती है, जो अप्रॉक्सीमेटली तीन किलोमीटर की जो लेंथ है उसकी और जो विड्थ है उसके अंदर ही आती है। और यहाँ पे जो आइस कोल्ड और क्रिस्टल क्लियर वाटर होता है, इसके अंदर ज़्यादातर आपको बर्फ़ ही मिलेगी देखने को भी। और यहाँ पे जो पानी होता है वो क्या होता है, क्रिस्टल क्लियर होता है। इस तरीके से यहाँ पे कोसरनाग लेक भी आपने अच्छे तरीके से स्टडी करी। इन्हीं इंपॉर्टेंट ही पॉइंट्स में पढ़ाऊंगा, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जानने चाहिए वही मैं आपको ज़्यादातर कवर करवाने वाला हूँ। उसके बाद ये फ्रेंड अगर देखो एक बार मैं यहाँ पे एक बात और बता दूँ इसके बारे में, जो कोसरनाग लेक है लगभग ये इसका एलिवेशन आप अगर बात करें तो 3962 मीटर्स है मीन सी लेवल से। और ये पूरे अगर साल भर की बात करें ये फ्रोज फ्रीज रहती है, नवंबर टू जुलाई यहाँ पे ये क्या रहती है, फ्रीज रहती है, कंप्लीटली जमी हुई रहती है। आप देख लें कि जुलाई के बाद सितंबर, जुलाई के बाद अगस्त, सितंबर, अक्टूबर और नवंबर तक, मीन्स अक्टूबर तीन चार महीने ही इसके ये जो मूवमेंट होती है, तभी इसके अंदर इसको कोल्ड भी कहा रहता है, इसके अंदर स्नो फीड लेक होती है, यानी ज़्यादातर बर्फ़ ही भरी रहती है, तो ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाती है। उसके बाद यहाँ पे आप इस लेक के बारे में देख रहे हैं तो ये लेक भी आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको नगीन लेक के नाम से भी जाना जाता है, जो एक डल लेक का ही हिस्सा है। तो इसके बारे में हम देखते हैं जल्दी से, ताकि आप इस इवनिंग के अंदर एक वंडरफुल नॉलेज ले पाओ इन सभी important lakes of Jammu and Kashmir union territory का। डियर फ्रेंड, एक बार मुझे आप चैट बॉक्स के अंदर बताएं, all I hope you all are enjoying the series of lakes, important lakes of Jammu and Kashmir Union Territory. क्या आप सभी को कुछ इंपॉर्टेंट सीखने को मिल रहा है इन lecture से जो मैं आपके लिए रोज़ शाम को लाता हूँ? साढ़े सात से आठ बजे के बीच में आपको lecture मिल ही जाती है। तो यहाँ पे नगीन लेक की बात करें तो नगीन लेक यहाँ पे श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट के अंदर लोकेट करती है और इसके लिए sometimes consider as a part of Dal Lake, और कभी-कभी इसको डल लेक का भी हिस्सा कहा जाता है। क्यों? क्योंकि जो नगीन लेक है उसके अंदर जो पानी आता है वो डल लेक से ही आता है, जो किसके द्वारा कनेक्ट किया जाता है, मीन्स कनेक्टेड बाय नैरो स्ट्रेट, एक लंबी एक कैनाल बनाई जाती है जिसके द्वारा यहाँ पे जो डल लेक का पानी होता है, जो एक्स्ट्रा पानी होता है वो नगीन लेक के अंदर आता है। उसके बाद इसके अगर प्राइमरी आउटलेट की बात करें और जो इसके अंदर जब नगीन जो लेक होती है, जो इसका पानी भर जाता है तो वो किसके द्वारा यहाँ पे आउटलेट में आता है, जो नाला अमीर खान है, यानी जो यहाँ पे कैनाल चैनल है, चैनल नाला अमीर खान है, तो उसके द्वारा इसका जो प्राइमरी आउटलेट है, जिस रास्ते इसका पानी जो एक्स्ट्रा होता है वो बाहर निकलता है। इसके बात करें जो लोग ये, ये जो लेक है ये कहाँ पे है, हरि पर्वत के साथ ही है। तो इस तरीके से ये फिर भी इंपॉर्टेंट हो जाती है जानना कि ये जो लेक है वो किस यहाँ पे पर्वत के पास है, माउंटेन के पास है, तो हरी पर्वत के पास। It is deeper and less crowded than the Dal Lake, यानी जो डल लेक है उससे ज़्यादा ये गहरी है और इसके अंदर जो क्राउड रहता है, यानी जो लोगों का या जो कमर्शियल पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है वो बहुत ही कम रहता है। उसके बाद it is one of the important tourist attraction in Srinagar, ये श्रीनगर की बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टूरिस्ट अट्रैक्शन भी है। It is surrounded by Badamwari on one side, एक साइड पे यहाँ पे बादामवरी है और दूसरी साइड पे यहाँ पे बहुत ही खूबसूरत गार्डन जिसको हजरबल, हजरा, हजरत बल साइड भी कहा जाता है, वो इस तरीके से यहाँ पे है। इसके बाद इसके अंदर ये मैं बात करते हैं और एक दो पॉइंट्स की बात करते हैं तो इंपॉर्टेंट टूरिस्ट अट्रैक्शन है, मैंने आपको बताया। उसके बाद ये कनेक्ट किसके साथ किया जाता है, कुशाल सर और गिलसर लेक्स जो है इनको कनेक्ट किया जाता है किस चैनल के द्वारा, जो अमीर खान नाला है उस नाले के द्वारा, उस चैनल के द्वारा यहाँ पे कुशाल सर और गिलसर लेक को भी कनेक्ट किया जाता है। तो इस तरीके से ये और इंपॉर्टेंट हो जाती है। उसके बाद डियर फ्रेंड अगर आप और अच्छी तरीके से इंपॉर्टेंट लेक्स की बात करें तो अब हमारे पास ये आ जाती है टेंथ लेक जो इंपॉर्टेंट है, जिसको नीलंग लेक के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पे इसका जो पानी है वो बहुत ही क्रिस्टल क्लियर होता है, नीले कलर का होता है और नीलंग लेक इस तरीके से इसका नाम पड़ता है। इसके बारे में दो तीन बातें आपको इंपॉर्टेंट जानी पता होनी चाहिए कि ये यहाँ पे बडगाम डिस्ट्रिक्ट के अंदर लोकेट करती है और कहाँ पे जो यूस मार्ग है जो चारों ओर से फॉरेस्ट से ढका हुआ है। और यहाँ पे अगर आपको बात जाननी हो कि इसके अंदर कौन सा फॉरेस्ट है तो जो पाइन ट्री है, यानी जो यहाँ पे पाइन फॉरेस्ट इसके आसपास है। अगर आप इसके एलिवेशन की बात करें डियर फ्रेंड तो इसका जो एलिवेशन है लगभग 6800 फीट है अबाउट मीन सी लेवल से, यानी mean about mean sea level से इसका जो हाइट एलिवेशन है लगभग 6800 मीटर है, यानी 6800 मीटर नहीं 6800 फीट है। इस तरीके से यहाँ पे आपको नीलंग लेक के बारे में जानने को मिलता है। अब यहाँ पे और एक इंपॉर्टेंट लेक की बात करते हैं तो यहाँ पे भी चारों ओर से पहाड़ों से ढकी हुई लेक जिसको गदासर लेक के नाम से जाना जाता है, गदासर लेक के नाम से जाना जाता है। इसका अगर आप एलिवेशन की बात करें तो लगभग ये 3600 मीटर है यहाँ पे मीन सी लेवल से ऊंची। इस तरीके से भी आप इसको जानें और इसको अगर दूसरे नाम से भी कहें तो इसको एक वैली ऑफ फ्लावर्स के नाम से भी गदसर लेक को जाना जाता है। तो इसके बारे में भी इंपॉर्टेंट बात, बात पता करते हैं। तो यहाँ पे जो गडसर लेक है it is also known as Yamsar, यहाँ पे यमसर लेक के नाम से भी इसको जाना जाता है। ये भी ओलिगोट्रॉपिक लेक है जो गांदरबल डिस्ट्रिक्ट के अंदर लोकेट करती है। और अगर आपको बात करें जो गडसर होता है उसको कश्मीरी का मतलब क्या होता है, यानी इसका मतलब होता है लेक ऑफ फिशेस के नाम से इसको जाना जाता है। उसके अंदर इसके अंदर भी ब्राउन ट्रॉट जो फिश की एक स्पीशीज़ है वो ज़्यादातर इस लेक के अंदर पाई जाती है। और ये भी एक स्नो फीड लेक है क्योंकि ये माउंटेन्स के ऊपर है, बहुत ज़्यादा इसकी हाइट एलिवेशन है, तो इसीलिए इस लेक के अंदर भी ज़्यादातर यहाँ पे बर्फ़ ही भरी रहती है। और यहाँ पे जो दूसरे झरने होते हैं, जो स्ट्रीम्स होते हैं, जो फिर बाद में नीलम रिवर को ज्वाइन करते हैं, कहाँ पे टुलेल एरिया के अंदर वहाँ पे नीलम रिवर को ज्वाइन करते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पे गडसर लेक को क्या करते हैं, फीड करते हैं। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं आज की हमारी लास्ट फाइनल लेक की बात करते हैं, वो है मरसर लेक। आ, सब उससे पहले एक मरसर लेक की बात, आज से अभी अब दो लेक के बारे में पढ़ लेंगे, टाइम है हमारे पास। तो यहाँ पे इसके बाद बात करते हैं कृष्णा सर और विशान सर लेक की बात करते हैं। ये दोनों आपस में क्या है ये भी बात करेंगे। ये दोनों की दोनों यहाँ पे जो है ओलिगोट्रॉपिक लेक है, जो कहाँ पे सोनामर्ग डिस्ट्रिक्ट के बीच में पाई जाती हैं, यानी जो सोनामर्ग डिस्ट्रिक्ट नहीं है, सॉरी गांदरबल डिस्ट्रिक्ट के सोनामर्ग एरिया के अंदर ये पाई जाती है, जो एक दूसरे के साथ लगी है, मीन्स आसपास ही हैं। अगर आप बात करें कृष्णा सर लेक की बात करें, जो यहाँ पे जिसका पानी विश्वनाथ सर लेक को फीड करता है, यानी कृष्णा सर का जो एक्स्ट्रा पानी होता है वो विश्वनाथ सर लेक के अंदर जाता है। उसके बाद जो विश्वनाथ सर जब फिल हो जाती है, जो इसका पानी होता है वो किसके अंदर जाता है, नीलम रिवर के अंदर जाता है। तो इस तरीके से भी आपको इंपॉर्टेंट जानने को मिल जाता है। उसके बाद डियर फ्रेंड आज की इस हमारे अच्छे माइंड ब्लोइंग वंडरफुल सेशन की लास्ट लेक के बारे में बात करेंगे। उसके बाद पार्ट थर्ड के अंदर हम आप important lakes of Jammu and Kashmir union territory को अच्छे तरीके से फिनिश करेंगे। अब यहाँ पे ये आ जाती है यहाँ पे तारसर लेक और ये आ जाती है मारसर लेक की बात करते हैं। अब ये तारसर लेक और मारसर लेक क्या है, किस तरीके से इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, उन सभी के अच्छे तरीके से हम देखते हैं। अगर आप बात करें यहाँ पे मारधार नहीं है, ये मारसर है, M A R S A R कर दें, M A R S A R, Marsar lake और टारसर लेक की बात करें तो जो मारसर और टारसर लेक है ये दोनों के दोनों ओलिगोट्रॉपिक LAKES हैं, जो डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग के आरू वैली के अंदर सिचुएट है। अब ये यहाँ पे आरू वैली जो है वो अपने आप में फेमस फॉर ब्यूटी है। ये दोनों लेक अपनी खूबसूरती के लिए मानी जाती हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पे माउंटेन्स रीजन के अंदर है और इनकी जो खूबसूरती है वो चारों ओर से ढके हुए ग्लेशियर ही बना देते हैं। उसके बाद ये दोनों सेपरेट किसके, कौन सेपरेट करते हैं, इनके बीच में एक छोटी पहाड़ी है, छोटा माउंटेन है, जो इन दोनों को आपस में से क्या करता है, सेपरेट करता है। अगर इन LAKES की खासियत की बात करें तो इन लेक को ट्विन सिस्टर के नाम से भी जाना जाता है। अगर यहाँ पे इन लेक की बात करें तो यहाँ पे एक स्ट्रीम जो होती है, एक झरना इमर्ज होता है जिसको मारसर लेक से निकलता है, which travels through the Dachigam valley, जो कहाँ पे जाता है, आपने डचीगाम, अ, नेशनल पार्क के बारे में सुना होगा, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में सुना होगा। तो उस तरीके से यहाँ पे वहाँ पे ये क्या करता है, ट्रेवल करता है, जो फिर बाद में श्रीनगर के अंदर इंटर होता है और कहाँ पे होता है, हारवन जो गार्डन है उसके अंदर ये, अ, इंटर होता है। और उसके बाद जो सरबंद रिजर्व, रिजर्वायर है उसको ये यहाँ पे जो वाटर होता है वो क्या करता है, फील करता है, जो एक स्ट्रीम निकलती कहाँ से, मारसर लेक से। उसके बाद यहाँ पे और बात करते हैं, यानी सरबंद रिजर्वायर को फील करता कौन, ये जो स्ट्रीम मारसर लेक से निकलती वो। उसके बाद यहाँ पे और इम्पोर्टेंट बात करते हैं, और यहाँ पे आज की lecture की लास्ट स्लाइड आप सभी के लिए। I hope you all have got good content from this lecture also. अब स्ट्रीम की बात करें जो डगवा नाला से निकलती है, ज्वाइंट बाय अनदर स्ट्रीम, ये दूसरी स्ट्रीम को ज्वाइन करती है, जो कहाँ से निकलती है, जो माउंटेन है, महादेव माउंटेन है, जो तेलबल विलेज के पास में पाया जाता है, तो वहाँ से ये निकलती है और जो बाद में आगे जाके किसके तेलबल नाला के नाम से भी जानी जाती है, जो प्राइमरी सोर्स है डल लेक का, यानी डल लेक के अंदर जो पानी आता है उसका एक प्राइमरी सोर्स माना जाता है। उसके बाद बात करें तरसल लेक की बात करें, तरसल लेक यहाँ पे जो उसका आउटलेट स्ट्रीम है जो कहाँ पे जाके मिलता है, जो लिद्दर वैली है, जो लिद्दर रिवर है, तो उसमें जाके ये मिलता है। So dear friend, I hope कि आज आप सभी के लिए एक अच्छी कंटेंट था। आज हमने अपने इंपॉर्टेंट थर्टीन लेक्स की बात करें, उसके बाद कल हम जम्मू डिवीजन की यानी जम्मू रीजन की जो लेक्स इंपॉर्टेंट उनकी बात करेंगे। उसके बाद जो छोटी मोटी लेक है, जो इंपॉर्टेंट लेक्स है, उनके बारे में भी छोटी छोटी इंपॉर्टेंट बातें जानेंगे और अपने इस important series of Jammu and Kashmir union territory की जो लेक्स है उनको फिनिश करेंगे। So thank you very much for your cooperation. आप एक बार ज़रूर बताएं कि ये लेक्चर्स आप सभी के लिए किस तरीके के मिल रही हैं, आपको इनसे बेनिफिट मिल भी रहा है या नहीं मिल रहा है। So thank you very much dear friends, आपकी कोऑपरेशन के लिए, आपकी हेल्प के लिए, एंड डेफिनेटली आपके से ही मुझे एक अच्छा, अ, यहाँ पे मोटिवेशन मिलता है जो हर दिन मैं आप सभी के लिए एक अच्छी इंपॉर्टेंट लेक्चर इवनिंग में लाता हूँ, ताकि आपके इस लॉकडाउन के अंदर अपनी टाइमिंग अच्छी बने रहे और आपके हर दिन आप कुछ ना कुछ नया सीखो और अपने टाइम को प्रोडक्टिव बनाओ। Thank you very much. जय हिंद, जय Bharat। Stay safe and stay blessed everyone. Thank you very much. Love you all dear family members. आप सभी मेरी एक फैमिली मेंबर्स की तरह हैं। Thank you very much. God bless you all. Wishing very happy learning ahead.